हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। आज मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ बहुत ही मज़ेदार भुना भुना दानेदार लखनऊ स्टाइल चिकन ग्रेवी की recipe. बहुत मज़ेदार बन के तैयार होता है, जिस तरीके से शादी वगैरह में खाते हैं ना हम लोग, बिल्कुल वही टेस्ट इसका निकल के आएगा। आप एक बार मेरे इस तरीके से बना के देखिए, आप लोगों को ये recipe बहुत पसंद आएगी। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, इसे ट्राई कीजिएगा और इसका फीडबैक मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा। पसंद आती है recipe तो चैनल को Subscribe ज़रूर कर दीजिएगा। तो सबसे पहले कर लेंगे चिकन को मैरिनेट। तो यहाँ पे मैंने तकरीबन 950 ग्राम के करीब ही चिकन ले लिया था और सबसे पहले इसमें डाल देंगे lassan adrak का पेस्ट, तकरीबन दो टेबल स्पून डाल दिया मैंने इसमें। और डाल देंगे namak, चिकन के हिसाब से डालेंगे, ग्रेवी के हिसाब से बाद में डालेंगे। और फिर इसमें डाल दी थी लाल मिर्च, ये मैंने kashmiri laal mirch डाली है क्योंकि इसमें कलर थोड़ा हमें ब्राइट चाहिए होता है, आप नॉर्मल तीखी वाली भी डाल सकते हैं। और इसमें थोड़ा सा food colour जाएगा तकरीबन दो चुटकी के करीब। बस इतना ही हमने मसाला लगाना है, बेसिकली सिर्फ मिर्च और namak से हमने इसको मैरिनेट करना है lassan adrak के साथ। तो इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे एक बार। चिकन को मैंने आधे घंटे के लिए मैरिनेट करने रख दिया था, तो जब तक चिकन मैरिनेट होगा हम बाकी की थोड़ी प्रिपरेशन हमें करनी है वो कर लेंगे। इतनी देर में जो है ना आधा घंटा गुजर जाएगा, फिर हम चिकन को पकाना शुरू कर लेंगे। तो ये देखिए मसाला अच्छे से लग गया था, इसको मैं ढक के रख देती हूँ काउंटर टॉप पे ऐसे ही। तो सबसे पहले recipe के लिए हमें बरिस्ता बनाना होगा। अगर आपके पास ऑलरेडी बरिस्ता बना रखा हुआ है तो आप एक कप के करीब तली हुई प्याज ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे कढ़ाई में तकरीबन टू थर्ड कप के करीब तेल डाल दिया था और जब तेल गर्म हो गया तो इसमें मैंने प्याज डाल दी है। वज़न में मैं आपको बताऊँ तो तकरीबन 250 ग्राम्स के करीब ही प्याज थी और प्याज को मैंने बारीक स्लाइस कर लिया था। इसको मीडियम टू हाई फ्लेम पे गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। तो जब तक प्याज फ्राई हो रही है, इस recipe के लिए खुशबूदार गरम मसाला तैयार करेंगे। तो उसके लिए मैंने ले ली थी चार laung और साथ में ली हैं बारह से पंद्रह आप kali mirch के दाने ले लीजिए, darchini का टुकड़ा ले लिया है मैंने और साथ में लिया है एक kali elaichi, चार hari इलायचियाँ हैं और एक फूल जो थी javitri का था और एक छोटा सा टुकड़ा वन फोर्थ टुकड़े के करीब जो है ना jaiphal ले लिया था। kali elaichi का छिलका उतार देंगे और इन सब मसालों को इसका पाउडर बना के साइड में रख लेंगे। और साथ ही साथ एक और हमने इसकी प्रिपरेशन करनी है, उसके लिए हमें चाहिए होंगे kaju, बारह से पंद्रह kaju ले लीजिए। Kaju का नहीं इस्तेमाल करना चाहते तो बादाम भी यूज़ कर सकते हैं, उसका छिलका उतार के। एक टेबल स्पून chironji ली है, एक टीस्पून मैंने यहाँ पे सफ़ेद तिल लिए थे। वैसे तो इस recipe में khashkhash आती है मगर मेरी तरफ khashkhash मिलती नहीं, तो उसकी जगह मैंने तिल इस्तेमाल कर लिए थे। और दो टेबल स्पून के करीब मैंने इसमें नारियल का बुरादा ले लिया था। इन सब चीज़ों को थोड़ा सा पानी डाल के इसका एक बारीक पेस्ट बना लीजिएगा। और देखिए इतनी देर में प्याज जो थी वो अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। तो इसको जो है ना एक स्पाइडर नेट में निकाल के इसको प्रेस करके दबाते हुए इसका सारा एक्सेस ऑयल निकाल देंगे और इसको साइड में रखेंगे। इसको हम आगे recipe में यूज़ करेंगे।
ऑलमोस्ट आधा घंटा गुजर गया था तो फिर अब जो है चिकन को हम फ्राई करेंगे। तो उसी तेल में जिसमें प्याज तली थी ना, मैंने दोबारा से फ्लेम को ऑन कर लिया था मीडियम टू हाई फ्लेम पे। और हमने चिकन को ना कम्प्लीटली कुक नहीं करना है, सिर्फ बेसिकली इसके जूसेस अंदर इंटैक्ट रहें तो इसको हमने फ्राई करना है मीडियम टू हाई फ्लेम पे। तीन से चार मिनट एक साइड से फ्राई करें। जब तीन चार मिनट हो जाएं तो फिर आप चिकन के पीसेस को पलट दीजिएगा और वापस से दोबारा से दूसरी तरफ से भी ना बस तीन से चार मिनट और कुक कर लीजिएगा। तो चिकन पे जब अच्छे से ब्राउन मार्क्स आ जाएंगे, देखें इस तरीके से खूबसूरत से मार्क्स आ गए दोनों तरफ, तो इसको निकाल के एक प्लेट में अलग रख लेंगे। तो सारी प्रिपरेशंस हो गई हैं, तो अब बहुत जल्दी ये recipe बन के तैयार हो जाएगी। तो सेम तेल के अंदर मैंने इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डाल दिया था एक टेबलस्पून के करीब। इसको हल्का सा फ्राई कर लेंगे बस थर्टी टू फोर्टी सेकेंड्स के लिए। और इसके बाद इसमें डाल देंगे टमाटर। ये मैंने तकरीबन तीन मीडियम साइज़ के टमाटर लिए थे, इसका मैंने बारीक पेस्ट बना लिया था। और टमाटर डाल के जो है ना हमने टमाटर को जो है अच्छे से भून लेना है। तो इसको हम थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे और साथ ही साथ इसमें थोड़े से मसाले डाल देंगे ताकि वो भी टमाटर के साथ भुन जाएं। ग्रेवी के हिसाब से नमक डाल दिया था मैंने तकरीबन एक टीस्पून के करीब। साथ में इसमें डाल दी फिर से kashmiri laal mirch, अपने टेस्ट के हिसाब से मिर्च को एडजस्ट कीजिएगा। और मैंने तकरीबन ढाई चम्मच के करीब इसमें धनिया पाउडर डाल दिया था और एक टीस्पून इसमें जाएगा ज़ीरा पाउडर। इन सब मसालों को टमाटर के साथ जो है भून लें, इतना भून लें कि तेल जो है ना हल्का सा सरफेस पे आ जाए। देखिए मसाला अच्छे से भुन गया, तेल भी सेपरेट हो गया है। तो अब इसमें डाल देंगे दही। ये मैंने 200 ग्राम से करीब दही लिया था और इसको अच्छे से मैंने फेंट लिया था और रूम टेम्परेचर पे ही ये दही है, फ्रिज में से निकाल के मैंने रख दिया था। जब मैं चिकन को मैरिनेट किया था ना उस टाइम मैंने दही को फ्रिज से निकाल दिया था। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे, जल्दी जल्दी चम्मच चलाएंगे ताकि जो दही जो है ना वो फटे नहीं, और आंच को हल्का रखेंगे इस पॉइंट पे। और जब दही अच्छे से मिक्स हो जाएगा मसाले में तो फिर दोबारा से फ्लेम को मैंने मीडियम कर लिया था और मीडियम फ्लेम पे अब इस मसाले को इतना भून लेंगे कि दही का टमाटर का जितना भी एक्स्ट्रा पानी है वो सब ख़त्म हो जाए और बिल्कुल भुना भुना से ही मसाला बन जाए। ये देखिए आप कितनी खूबसूरत ये ग्रेवी लग रही है, तेल सेपरेट हो चुका है और मसाला बहुत अच्छे से भुन गया है। अब इसके अंदर डाल देंगे हम चिकन जो भी हमने फ्राई करके रखा था, और चिकन डाल के जो है अच्छे से मिक्स कर लेंगे पहले मसाले में, फिर फ्लेम को हल्का करके इसको ढक के जो है ना तकरीबन आठ से दस मिनट के लिए पका लेंगे। चिकन आधा ऑलरेडी कुक हो चुका है, आधा मसाले में कुक हो जाएगा। ऑलमोस्ट दस मिनट गुजर गए थे चिकन को हल्की आंच से पकते हुए, और मैंने बीच में एक से दो बार चम्मच चला भी दिया था ताकि नीचे मसाला लगे नहीं। और ये देखें चिकन ने जो है ना हड्डी छोड़ना शुरू कर दी है, इसका मतलब है कि चिकन ये ऑलमोस्ट कुक हो चुका है। बस थोड़ी सी इसकी भुनाई और करेंगे, चीज़ें डालेंगे बाकी, तो ये रेडी हो जाएगा। तो सबसे पहले इसमें डालेंगे प्याज जो इसका हमने बरिस्ता बना के रखा था। इसको मैं हाथों से क्रश करके डाल रही हूँ। इस तरीके से ग्रेवी बहुत दानेदार से बन के तैयार होती है। आप चाहें तो इसको पेस्ट भी बना के डाल सकते हैं अगर आपको बिल्कुल स्मूथ और सिल्की ग्रेवी चाहिए तो। इसे प्याज डालने के बाद इसको जो है एक मिला देंगे अच्छे से चिकन में।
प्याज अच्छे से मिक्स होगी तो अब इसमें डाल देंगे जो काजू और chironji वगैरह का पेस्ट बनाया था, थोड़ा सा पानी डाल के पीस लिया था मैंने। और जो गरम मसाला डाला है ना खुशबू वाला, वो मैंने पूरा एक किलो के हिसाब से आपको recipe के हिसाब से बताया था, वो सब डाल देंगे। और इसकी ग्रेवी की क्रीमीनेस बढ़ाने के लिए इसमें दो टेबलस्पून क्रीम डाली है। आप चाहें तो इसमें दो टेबलस्पून देसी घी भी डाल सकते हैं। अब क्रीम डालिए तो उसको पकाना ज़रूरी होता है, तो दो से तीन मिनट हमने ग्रेवी के साथ चिकन के साथ ही मसाला अच्छे से पका लेना है। वैसे तो ये ग्रेवी बहुत गाढ़ी सी रहती है, लेकिन ये अभी बहुत ज़्यादा गाढ़ा है खाने के हिसाब से, तो थोड़ा सा पानी डालेंगे। तो सेम ग्राइंडर में ना जिसमें मैंने मसाला पीसा था उसी में थोड़ा पानी डाल के मैंने इसमें डाल दिया है। तो जैसे मैंने कही गाढ़े साइड पे ही रहती है इसकी ग्रेवी, मगर अगर आप इसको पतला रखना चाहते हैं तो पानी थोड़ा सा और डाल दीजिए। मैंने तकरीबन एक कप के करीब इसमें पानी डाल दिया था। और इसको बिल्कुल लखनऊ स्टाइल और अल्टीमेट इसको फ्लेवर देने के लिए इसमें डालेंगे हम एक टीस्पून रोज़ वाटर और साथ में एक टीस्पून इसमें केवड़ा वाटर जाएगा। सारी चीज़ों को हल्के हाथ से मिक्स कर लेंगे और इसको जो है अब ढक के पका लेंगे चार से पाँच मिनट हल्की आंच पे। और ये देखिए मज़ेदार सा खुशबूदार लखनऊ स्टाइल चिकन मसाला बन के तैयार हो गया है। इतनी उम्दा इसकी ग्रेवी तैयार हुई थी ना कि आप उंगलियां चाटते रह जाएंगे, मेरा वादा है आपसे। तो recipe ज़रूर ट्राई कीजिएगा इसकी, मुझे उम्मीद है आप लोगों को बहुत पसंद आएगी। सर्विंग के वक्त हल्की सी हरे धनिया की पत्तियों से इसको गार्निश कर दीजिए ताकि ये देखने में भी उतना ही अच्छा लगे जितना ये खाने में मज़ेदार लगेगा।